चीन की सेना को मुतोड जवाब देने के लिए भारतिय सेना ने पूर्वी लद्दा के फॉरवर्ड एरिया में के नाइन ओटोमेटिक होविट जायर रेजिमेंट को तेनाद किया क्योंकि जैसा चाल चरित रहता है चीन के उसको देखते हुए भारत ने पहले से ही वी वेवेस्ताय करना शुरू कर दिया और देखे हमारे खास एपोर्ट चीन के दोहरे चरित को आखिर कौन नहीं जानता एक तरफ चीन एलेसी पर तनव कम करने के लिए भारत से बातचीत करता है तो वहीं दूसरे तरफ पूरवी लद्दाक में सैनकों के लिए टंट लगा रहा एलेसी के पास के कुछ शृत्रों से सैनकों को पीछे हटाने के प्रक्रिया को अगर बढ़ाने के लिए चीन से अक्चूबर के दूसरे सपताह में तेरवे दौर की बातचीत की उमीद जताई जा रही है इस बेच आर्मी चेफ जनरल नर्वणे ने साफ कर दिया है कि भारती सेना हर चुनौती से निपटने के लिए पूरी तरीकी से तयार लद्दाक में अलेसी पर चीन लगातर तनाव बढ़ाने के लिए कोशिशे कर रहा है इस बीच पूर्वी लद्दाक में लंबे समय से जारी सैन गतरोत को खत्म करने के लिए भारत और चीन के बीच तेरवे दौर की बातचीत अगले हफते होने की संभावना इसमें पूर्वी लद्दाक के उन इलाकों से सेना हचाने पर विचार होगा जहाँ पर आपको बता चले दोनों देशों की सेना तैनाथ है दोनों देशों के बीच कोर कमांडर इस्तर की वारता होनी है सूत्रों के मताबिक बातचीत का समय और इस्थान अगले तीन-चार दिनों में तैह होने की उम्मीद वारता की दोरान वास्तुरिक नियंतरुन रेखा के नजदीक बचित छिकानों से सेना को हचाने पर विचार होगा हाट स्प्रिंग्स और कुछ अनिश्षित्रों से सेना वापस बलाने पर चर्चा होगी सेना प्रमुक जनरल एमेम नरवडी ने कहा कि उम्मीद है कि अक्टूबर की दूसरे सप्ता में चीन से तीरवे दोर की बातचीत होगी और हम इस बात पर आम सहमती पर पहुचेंगे कि डिसेंगेजमेंट कैसा होगा पिछले छे महीने से इस सामान ही एक साल से ज़्यादा वक्त से बातचीत चल रही है बारेवे दोर की बातचीत पिछले महीने होई थी और आपको बताते चले तीरेवे दोर की बातचीत जल्द हो सकती है उन्होंने आगे अपनी बात को बढ़ाते हुए कहा कि हो सकता है अक्टूबर के दूसरे हफते में ही बात चीत हो जैसा कि हमने मसलों पर बात चीत की हम इस बात को लेकर अश्वस्त है कि हम सहमती पर पहुची जाएंगे कैसे डिसिंगेजमेंट की प्रक्रिया को आखिर आग पर चीत के जरिये मसले को हल किया जा सकता है विछले कुछ महीनों में ऐसा हुआ भी हमें इसे लेकर भरोसा है कि नतीजे अच्छे ही हासिल होंगे एजबेच एलेसी पर चीन की चालबाजियों से निपटने के लिए भारत ने भी अपनी तयानिया तेज कर दी एलेसी पर च चास किलोमेटर दूरी पर मौझूद दुश्मन के ठीकानों पर हमला करने में सक्षम है ये तोपे उचाई वाले इलाकों में भी काम कर सकती है इसका फिल्ड ट्रायल बहुत सफल होगा पुरवी लद्दाक के दो दिवसी दौरे की दौरान से ना पर मुखली चीन को चेता बढ़ा रहा हा हाला कि पिछले कुछ समय से चीन के हरकतों पर नज़र डाले तो उसके नापाक मनसूबे साफ पता चलते हैं चीन की चाल बताती है कि उप पूरवी लद्दाक में तरवा कम करने और सैनिकों को पीछे हटाने के फिलहाल मूड में नहीं है चीन एलेसी पर त उनिक हत्यारों की तैनाती एरबेजों का अपग्रेडेशन कर रहा लेकिन भारत ने भी साफ कर दिया है कि एलेसी पर चीन की सेना के हर हलचल पर उसकी नज़र है चीन को सटीक जवाब देने के लिए हर मूंकिन तयारी की जा रही है इसलिए चीन भारती सेना के पाराकरम औ तो ना ही पाले